जिस इंसान के बिना हम एक पल नहीं रह सकते, वही इंसान हमें अकेले जीना सिखा ही देता है। देश विदेश में बैठे सभी दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं हूं मोहित kamal shrimali और आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज का राशिफल यानी कि 25 सितंबर के इस विशेष एपिसोड में। साथ ही साथ आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं जिनका आज जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। शुरुआत करते हैं सबसे पहले आज के पंचांग से। तारीख 25 September 2023 है और दिन सोमवार का है। आज के विशेष उपाय में आपको बताऊंगा दूर्वा है कार्य सिद्धि की अद्भुत चाबी। ये इस एपिसोड के अंत में आपको बतलाने वाला हूं। संवत 2080 का भाद्रपद शुक्ल पक्ष चल रहा है। दशमी तिथि सुबह सात बज के सत्तावन मिनट तक है, जिसके बाद में एकादशी तिथि आरंभ होगी। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र ग्यारह बज के पचपन मिनट तक सुबह का रहेगा, जिसके बाद में श्रवण नक्षत्र आरंभ होगा और मकर राशि में चंद्रमा रहेगा। राहुकाल का समय सोमवार के दिन सुबह के साढ़े सात बजे से लेकर नौ बजे तक है और शुभ चौघड़िया मुहूर्त आज के दिन दो बजकर के एक मिनट से पांच बज के एक मिनट तक रहेगा दोपहर के। यहां पर दक्षिण और पश्चिम दिशा में यात्रा करना शुभ साबित होगा, पर पूर्व और आग्नेय दिशा यानी कि साउथ ईस्ट दिशा कहा जाता है आग्नेय दिशा को, यहां पे अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं तो दूध पीकर के या दूध की कोई मिठाई बनी हुई ये खा करके अपनी यात्रा आप आरंभ कीजिएगा। अब बात करते हैं सूर्योदयकालीन कुंडली में शुभ ग्रह योगों की। तो संख्यादाम योग, गज केसरी योग, सुनफा योग, सम योग, वैशी योग, भारती योग, लक्ष्मी योग, इन सभी का आपको साथ मिलने वाला है। जैसे कि आप सब जानते हैं कि 19 सितंबर को गणेश चतुर्थी से हमने आपके लिए कवच निर्माण करना शुरू किया था और यही 28 सितंबर तक लगातार होगा। अगर आपकी कोई समस्या या कामना पूर्ति है जिसके लिए आप कवच धारण करना चाहते हैं तो इस बात के लिए आप ये समय सबसे उपयुक्त सिद्ध हो सकता है। स्क्रीन पे जो ये आप नंबर्स देख रहे हैं इन पे आप संपर्क करके क्या कवच पहनना चाहिए है इसकी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। हमारे टीम मेंबर्स आपकी पूरी सहायता करेंगे। यदि आप अपनी जन्म कुंडली के अनुसार जो समस्या चल रही है उनके निवारण के लिए कवच निर्माण चाहते हैं तो अपनी जन्म कुंडली की डिटेल्स और समस्या इसी नंबर पर बता सकते हैं और मैं स्वयं आपकी कुंडली देख करके आपको उपाय बताऊंगा कि क्या उपाय कर सकते हैं, क्या कवच पहन सकते हैं और क्या रत्न पहनना आपके लिए बेहतर सिद्ध होगा। वर्तमान समय को देखते हुए यहां पर आपको कुछ कवच की जानकारी देता हूं। एक बच्चे का जन्म क्यों होता है? माता-पिता की ख्वाहिशों को पूरा करने के लिए, अधूरे सपनों को फिर से रोशनी करने के लिए। जीवन में जिस मुकाम पर इंसान खुद नहीं पहुंच पाता है उसे पूरा करने की ख्वाहिश वो बच्चे की परवरिश में बुनता है, चाहे वो शिक्षा की हो या दौलत की हो।
शिक्षा का उद्देश्य या पर्याय ये प्रतिस्पर्धा बन गया है, कंपटीशन बन गया है। व्यापार करो तो कंपटीशन है, नौकरी करो तो कंपटीशन है, बुद्धि, ज्ञान, विवेक इसका अलग अस्तित्व ही नहीं दिखता। अगर आप भी ऐसी कोई समस्या से ग्रस्त हो तो एक बार आपको त्रिवेणी कवच पहनने के लिए जरूर विचार करना चाहिए। शक्ति, विजय और शत्रु के लिए, कंपटीशन एग्जाम में विजयी प्राप्त करने के लिए, प्रतिद्वंदियों से सुरक्षा के लिए महाकाली की कृपा चाहिए होती है। बुद्धिबल की बात हो, मानसिक शक्ति की बात हो, स्मरण शक्ति की बात हो, शिक्षा में सफलता के लिए सरस्वती जी माता की कृपा चाहिए होती है। जीवन में धन की प्राप्ति, भौतिक सुख संपत्ति के लिए महालक्ष्मी माता की कृपा चाहिए होती है। महाकाली, महासरस्वती और महालक्ष्मी, इन तीनों देवियों की एक साथ कृपा प्राप्त करने का माध्यम है त्रिवेणी कवच। प्राचीन काल में मारण प्रयोग, विद्वेषण प्रयोग, षटकर्म प्रयोग, यदि तांत्रिक कर्म और मंत्र गुप्त रखे जाते थे और गुरु एक योग्य शिष्य को ही वो मंत्र देते थे। लेकिन समय ने करवट बदली है। पुराने शास्त्र और गुप्त विद्याएं प्रकाशकों की होड़ में चलते बाजार में बिकने लगी हैं और ऐसे में कुछ द्वेष रखने वाले नौसिखिए जो हैं वो इन विद्याओं का दुरुपयोग करना शुरू कर दिए हैं और करवाना शुरू कर दिए हैं। यूं भी आज के तेज भागते जीवन में हर क्षण किसी अनहोनी की आशंका से हम घबराए रहते हैं। अगर आपको बार-बार नजर लग जाती है, शरीर निस्तेज होने लगता है, बुरे-बुरे सपने आते हैं, कभी-कभी घर में या तो फिर आसपास में कोई छाया सी दिखाई देती है, द्वेष हो, ईर्ष्या हो, इनके कारण लोग बाग जल्दी दुश्मन बन जाते हैं, अहित करने लग जाते हैं, गलत बातों पर काम बिगाड़ने लगते हैं। फिर आपको नजर दोष निवारण के लिए कल्याणी रक्षा कवच धारण करना चाहिए। अगर आपकी शनि की साढ़े साती चल रही है या शनि का ढैया चल रहा है, इसमें मृत्यु, काल मृत्यु, विभिन्न रोग, भिन्न भिन्न कष्ट, व्यावसायिक हानि, अपमान, दुख, धोखा, द्वेष, ये सभी भोगने पड़ते हैं। हर काम में अड़चन आती है, समय पर काम पूरा नहीं हो पाता है, झूठे दोषारोपण से, कानूनी समस्याओं से, लोगों द्वारा बार-बार साजिश से फंसना, अपने ही लोगों का विरोध झेलना, गलत संगति का शिकार बन जाना, व्यसनों का आदी हो जाना, ऐसी स्थिति साढ़े साती और ढैया में होती है। अगर आपके साढ़े साती चल रही है या ढैया चल रहा है तो 100% श्योर है कि आप इन चीजों से गुजर रहे होंगे। वर्तमान समय में मकर और कुंभ राशि को और मीन राशि को साढ़े साती चल रही है, कर्क राशि और वृश्चिक राशि को शनि का ढैया चल रहा है। ये पांच राशियां जो हैं इनके लिए शनि साढ़े साती और ढैया दोष निवारण कवच पहनना बहुत ही ज्यादा शुभ साबित होता है।
हमेशा याद रखिएगा कि बीता हुआ कल बदला नहीं जा सकता है, लेकिन आने वाला कल यह आपके स्वयं के हाथों में है। आइए अब बात करते हैं आज के राशिफल की और शुरुआत करेंगे मेष राशि से। आपके लिए टेंथ हाउस में चंद्रमा है, पर यहां विपत तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स है, जो ओवरऑल आपके दिन को फिर भी 85% पॉजिटिव बनाता है। ऐसे समय में ये कहूंगा, कल मैंने आपको कहा ही था कि शाम के बाद में आपको अचानक से चीजें अपने फेवर में होती नजर आ सकती है, कोई ना कोई बड़ी डील हाथ में लग सकती है या फिर ऐसा कोई क्लाइंट आपको बड़ा ऑर्डर दे सकता है। और यही समय है कि उस ऑर्डर के फुलफिलमेंट की तरफ आप आगे बढ़ें, या फिर अगर ऐसा ना हुआ हो कल शाम को तो इस समय में यानी कि आज के दिन में बाहर निकल करके ऐसे लोगों को खोजिए जो आपके साथ में बिजनेस करना चाहते हैं। कोई बड़ा ऑर्डर आपको ज़रूर ऐसे समय में मिल सकता है, अच्छी कमाई, मोटी कमाई जिसे कहते हैं, वो आपको देखने को मिल सकती है। पर वहीं बैक टू बैक अपने ऑफिस के अंदर सुपरविजन आपको करना ज़रूरी है। चाहे कैमरा लगाया हुआ है तो लगातार उस पर देखते रहिएगा कि ऑफिस में क्या हलचल होती है। यहाँ पर नौकरी पेशा इंसान, खासतौर पे जो मेहनत करने वाला है, अपने गोल्स को अचीव करने के लिए आगे बढ़ रहा है, यहाँ पर एक कंपटीशन अपने कलीग्स के साथ में ज़्यादा देखने को मिल सकता है। खास तौर पे जिसे हम अनहेल्दी कंपटीशन कहते हैं, वो ज़्यादा देखने को मिल सकता है कि आपके काम का श्रेय कोई और लेने की कोशिश कर ले, तो वहां पर आपको अपना फर्म फुट रखने की ज़रूरत है और जो अपना है, अपनी मेहनत है, उसके लिए खड़े होने की ज़रूरत ज़रूर पड़ने वाली है। आसपास के कंपटीशन को भूल जाइए, यहाँ पे दोस्ती यारी को भूल के अपना जो हक है उसके लिए लड़ना ज़रूरी रहेगा। यंगस्टर्स इस समय में एजुकेशन में ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाएंगे, ज़्यादा कंसंट्रेशन पावर भी आप में डेवलप होगा, तो यहाँ पे कोई ना कोई चीज़ ऐसी आपके लिए अच्छी हो सकती है, ये कह सकते हैं कि दिल खुश करने वाली हो सकती है। किसी चीज़ पे अटक रहे थे, नहीं आती, और आज उसको समझ करके जब वापस रीअप्लाई कर रहे हैं या उस प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं तो बड़ी ही स्पीड में आगे बढ़ रहे हैं। इससे सेल्फ कॉन्फिडेंस आपका ग्रोथ ज़रूर होगा। यहाँ पर यह भी कहूँगा कि जो भी इंसान, खासतौर पे गृहिणी, जो अपने रिश्तेदारों को लेकर के परेशान थी या फिर पड़ोसियों को लेकर परेशान हो रही थी, इस समय में जो मन मुटाव है वो कहीं ना कहीं एक कॉमन ग्राउंड ढूंढ करके हट सकता है या फिर खत्म किया जा सकता है, जिसको हम कहते हैं कि साथ में बैठ करके मशवरा कर लेते हैं, बात कर लेते हैं, बिना बात के बात का बतंगड़ बनाने से कोई मतलब नहीं है कि दूसरे लोग उसका फायदा उठाएं। अगर सूझबूझ के साथ में आगे बढ़ेंगी महिला तो इस समस्या का समाधान जरूर खोज निकालेंगी। यहां पर ब्राउन कलर का इस्तेमाल करना आपके लिए शुभ साबित होगा। शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। अब बात करते हैं वृषभ राशि की, तो नाइन्थ हाउस में चंद्रमा है, अधिमित्र तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 28 डॉट्स हैं, 67% सपोर्ट के साथ में आप आगे बढ़ रहे हैं। पर कल जैसे मैंने आपको बताया था कि नेगेटिविटी अभी भी चल रही है साथ में, ऐसे में मन अशांत रहेगा, दुर्भावना कहें, ईर्ष्या भाव कहें, ये ज्यादा हावी रहेगा। ऐसे समय में अगर किसी सरकारी नोटिस को लेकर आप परेशान हो रहे थे तो यहां पर कह दूं कि इंस्टेंट उसका रिस्पॉन्स देने से पहले दो तीन लॉयर्स, एक नहीं बल्कि दो तीन लॉयर्स के पास में आप घूम करके मशवरा ले लीजिए, उनसे एडवाइस ले लीजिए कि इससे आगे कैसे बढ़ना चाहिए।
यहां पर हड़बड़ाहट में आकर के, जल्दबाजी में आकर के सिर्फ एक इंसान की एडवाइस अगर मान लेंगे तो परेशानी और ज्यादा बढ़ सकती है। यहां पे बिजनेस करने वाला इंसान भी जो है वो भी इसी चीज से परेशान होगा कि फोकस जहां कमाने की तरफ होना चाहिए उसकी जगह आज मैनेजमेंट की तरफ है। चीजों को संभालने में, ऑर्गेनाइज करने में, इधर से उधर घूमने में दिन जाया हो रहा है और इससे चाह करके भी बाहर निकलने की सिचुएशन नहीं आ रही। तो यहां पर एक ही चीज कहूंगा कि चाहे कोई आपका ट्रस्टेड फ्रेंड है, रिलेटिव है या फिर स्टाफ है, उसके द्वारा बाहर के आज के दिन सारे काम करवा लीजिए और खुद कमाई की तरफ ध्यान दीजिए। इसको मैनेजमेंट जो है वो सुधार करने की जरूरत पड़ सकती है। यहाँ पर अपने टीम मेंबर्स जो हैं उनको खास तौर पे ट्रेन अगर आप करते हैं आज के दिन किसी भी बात को लेके, किसी भी सेल्स को लेके, तो आपको बहुत शानदार फल देखने को मिल सकता है। ऐसे समय में धार्मिक भावना जिसे हम कहते हैं या फिर भक्ति भाव जिसे कहते हैं वो आप में उजागर हो सकता है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पर्पल कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फोर। अब बात करते हैं मिथुन राशि की। आपके लिए एट्थ हाउस में चंद्रमा है, वध तारा का सात और अष्टक वर्ग में थर्टी सेवन डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन ये आपके लिए बन जाती है फोर्टी परसेंट सपोर्ट की, और ऐसे समय में ये फोर्टी परसेंट सपोर्ट होने के बावजूद मैं कह रहा हूं कि टेंशन बहुत ज्यादा रहेगा। घर परिवार में किसी बात को लेकर के जो परेशानी कल शाम को शुरू हुई है वो आज के दिन खिंचती चली जाएगी, जो आपको अपने काम में फोकस ना करने दे तो वहीं घर आने पर भी शांति प्राप्त ना हो, इस चीज की दुविधा आपके सामने आ सकती है। ऐसे समय में नौकरी पेशा इंसान खास तौर पे प्रेशर को लेकर के ज्यादा परेशान होगा कि हर काम करने के बावजूद मेरे ऊपर इतना प्रेशर है, इतना वर्कलोड है, दूसरों का काम भी है, इनका काम भी देखना है, और उसके बाद में भी धमकी आपको दी जाएगी, काम समय पर नहीं हुआ तो नौकरी से बाहर निकाल देंगे। ऐसे समय में बहुत ज्यादा प्रेशर झेलते हुए आगे बढ़ने वाली सिचुएशन है। यहां पर बहुत क्लैरिटी के साथ में, फोकस के साथ में अपना काम कीजिएगा। यहां पे छोटी सी भी मिस्टेक आपकी भारी पड़ सकती है। ऐसे समय में गृहिणी जो है, हाउसवाइफ है, उनको यहां पर एक ही चीज कहूंगा कि अगर किसी बात को लेकर के घर के अंदर परेशानी है तो उसमें अपनी एडवाइस या फिर अपना कुछ सुझाव आपको देने से बचना है। आप माने या ना माने, ये चीज कहने में बड़ी गलत महसूस होती है, पर सच्चाई है कि आप उनके घर का हिस्सा अभी भी पूरा नहीं है। आप रहेंगे किसी और के घर की ही, हम इस घर में आपको लेकर आए, ये हमेशा एक चीज, एक भावना हमेशा जुड़ी रहेगी। ऐसे में आपका कोई भी सुझाव या तो फिर बात जब आप किसी प्रॉब्लम को सुलझाने के लिए कहेंगे तो उल्टा आपके ऊपर हावी हो सकते हैं। इस बात का ध्यान दीजिएगा। मैं समझ सकता हूं कहने में बहुत गलत लग रहा होगा, पर सच जो है वो आपके सामने रख रहा हूं। इस बात का आपको ध्यान रखना है। ऐसे समय में ससुराल पक्ष से भी तनावपूर्ण संबंध बन सकते हैं।
यहां ब्राउन कलर का इस्तेमाल करना आपके लिए शुभ साबित होगा। शुभ अंक रहेगा नंबर सिक्स। अब बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि के लिए सेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, संपत तारा का साथ, अष्टक वर्ग में थर्टी थ्री डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन ये आपके लिए हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव बनाती है और ऐसे समय में ये कहेंगे कि अपने लाइफ पार्टनर का सपोर्ट मिलता है, दिमाग और ज़्यादा आगे की सोचता है, एक्सपेंसिव सोच आपको देखने को मिलती है। तो वहीं पे ये भी कहेंगे कि कैसे एक्स्ट्रा सोर्सेज ऑफ इनकम आप खड़े कर सकते हैं, कैसे आप इनकम और कमा सकते हैं, इन्वेस्टमेंट्स कहाँ पे करें, इन तरफ आपका दिमाग ज़्यादा दौड़ता नजर आएगा। कहीं ना कहीं इस समय में ये ज़रूर कहेंगे कि लैंड प्रॉपर्टी बिल्डिंग को लेकर के कोई बहुत अच्छी डील सामने आ सकती है। अगर स्टॉक मार्केट में या कमोडिटी मार्केट में आप इन्वेस्टमेंट्स करते हैं तो यहां पर भी बहुत अच्छी कोई अपॉर्चुनिटी आपके सामने आ सकती है और इस तरफ आपको ज़रूर आगे बढ़ना चाहिए। यहां सुख सुविधाएं भी बढ़ेंगी तो कहीं ना कहीं घर परिवार की खुशी के लिए कोई ना कोई अच्छा सामान खरीद करके आप जरूर लाते नजर आएंगे या फिर आपके द्वारा उस तरफ कोशिश जरूर होगी आज के दिन। यहां पर व्यापारी वर्ग हो या नौकरी पेशा इंसान, आज के दिन ये कहूंगा कि कमाई की सोच जो है, मेहनत की तरफ जो आप आगे बढ़ रहे हैं, उसको लक का साथ जरूर मिलने वाला है। अगर आप कोई भी चीज कर रहे हैं जिसमें हम कहते हैं कि भाग्य अगर साथ दे दे तो ये काम हो जाएगा, फिर वो चाहे सरकारी विभाग के कारण हो या फिर किसी सीनियर के अप्रूवल की बात हो, तो वो आज के दिन आपको जरूर मिलेगा, उसमें कोई भी अड़चन आपको देखने को नहीं मिलने वाली। यहां गेरुआ रंग या फिर जिसे हम कहते हैं नारंगी रंग, ये आपके लिए बहुत ज्यादा शुभ साबित होगा। शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। अब बात करते हैं सिंह राशि की। आपके लिए सिक्स हाउस में चंद्रमा है, जन्म तारा का साथ, अष्टक वर्ग में नाइनटीन डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन यहां पे आपके लिए सिक्सटी सेवन परसेंट पॉजिटिव है, पर इस पॉजिटिविटी में ये कहेंगे कि मेहनत जो है वो ज्यादा लगेगी। यहां लक का साथ मिलेगा जरूर, बट नॉट दैट मच. जिसे हम कहते हैं कि एक सेटिस्फैक्टरी सपोर्ट मिल गया, लक के कारण, भाग्य के कारण सही इंसान से टकरा जाओगे, पर उससे टकराने के बाद अपनी जो बात बतानी है, उनका जो सपोर्ट चाहिए है, उसमें आपको मेहनत ज्यादा लगेगी। कहीं ना कहीं ये कहेंगे कि ऐसे समय में समझाने की कोशिश जो है वो बहुत प्रैक्टिकली करेंगे तो आपको यहां फायदा मिल सकता है। कई लोगों के लिए होता था कि बस सामने गए हैं, मीठी मीठी दो बातें की और आपका काम निकल गया। ऐसे समय में बार्टर सिस्टम वाली चीज हो सकती है कि इन्फ्लुएंशियल इंसान से टकरा तो गए पर आप क्या दे सकते हो, ये चीज इस समय में ज्यादा मायने रखेगी। यहां कंपटीशन को परास्त करने की बात होती है तो उस तरफ आप सक्सेसफुल जरूर होंगे क्योंकि मेहनत वहां पर पूरी लग रही है। यहीं यंगस्टर्स जो जॉब इंटरव्यू की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, बेरोजगार हैं जो रोजगार प्राप्ति की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, यहां पे आपका भी लक शाइन करेगा।
यहां पर ओवरऑल समय जो है फैमिली लाइफ, प्रोफेशनल लाइफ दोनों में ही आपको शानदार वृद्धि, उछाल देखने को जरूर मिलने वाला है। पर ऐसे समय में इस बात का ध्यान दीजिएगा कि अगर आप सट्टा खेलते हैं या तो फिर अगर आप स्टॉक मार्केट ट्रेडिंग करते हैं जिसके अंदर इंटुएटिव पावर के साथ में आप ज़्यादा ट्रेडिंग करते हैं, तो इस तरफ ऐसे काम मत कीजिएगा। यहाँ ग्रीन कलर का इस्तेमाल आपके लिए शुभ साबित होगा। शुभ अंक रहेगा नंबर फोर। अब बात करते हैं कन्या राशि की। आपके लिए फिफ्थ हाउस में चंद्रमा है, वध तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन यहां पर बन जाती है आपके लिए 40% सपोर्ट की। और ऐसे में संतान के साथ में विवाद होना, अपने धर्म पत्नी के साथ में विवाद होना, पिताजी के साथ में विवाद होना, माताजी की सेहत खराब होना, ये सभी चीजें एक साथ में यहां पर बन करके आ सकती हैं। जिसे हम कहते हैं कि परेशानियों की एक पोटली है, वो परेशानियों की पोटली आज के दिन सामने खुल सकती है। तो वहीं गलत निर्णय आप लेते नजर आ सकते हैं, गलत चीजों की तरफ बढ़ते हुए नजर आ सकते हैं, गलत लोगों की सोच करके या सुन करके अपने जीवन में निर्णय लेने की जो कोशिश है वो आपको परेशान ज्यादा कर सकती है। यहां पर अपने दिमाग से सोचा हुआ काम ज्यादा बेहतर रहेगा। दूसरों की सोच करके करेंगे, चार लोग क्या सोचेंगे, क्या कहेंगे, ये सब अगर सोच करके काम करने वाले हैं आज के दिन, तो आपको सख्त तौर पे कहता हूं कुछ ना करना ज्यादा बेहतर रहेगा। पूरे दिन सोते रहना ज्यादा बेहतर रहेगा। अगर दूसरों का सोच के सुनकर के अगर अपनी जीवन को चलाना चाहते हो तो आज के दिन मुंह के बल गिर सकते हो। जो परेशानी जितनी बड़ी थी नहीं उससे ज्यादा बड़ी आप स्वयं के लिए बना सकते हैं। चाहे व्यापारी वर्ग हो, नौकरी पेशा हो, युवक या युवती हो या गृहिणी हो, इस बात का सबसे ज्यादा ध्यान दीजिएगा। खास तौर पे बड़े बुजुर्ग जो घर के हैं, ऐसे समय में गठिए की परेशानी या फिर मेमोरी लॉस की परेशानी, जिसे हम कहते हैं अल्जाइमर की परेशानी हो जाती है, ये आज के दिन देखने को मिल सकता है। हाथ पैर में कंपन बहुत ज़्यादा महसूस हो सकती है। यहाँ नेवी ब्लू कलर का इस्तेमाल करना आपके लिए शुभ साबित होगा। शुभ अंक रहेगा नंबर वन। अब बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि के लिए फोर्थ हाउस में चंद्रमा है, पर इस समय में अधिमित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 28 डॉट्स ओवरऑल सिचुएशन को 70% सपोर्ट भी देते हैं। ऐसे समय में यह जरूर कहूंगा कि अगर अपना आपा ना खोया जाए, दूसरे गुस्सा दिलाने की कोशिश करेंगे, गलत बातें आपके खिलाफ करने की कोशिश करेंगे, धमकी देने की कोशिश करेंगे, पर अगर आप स्वयं को शांत रख लिए तो जीत में कौन रहेगा? आप। कमाई भी शानदार हो जाएगी तो सामने वाला कोशिश करने के बाद भी हार मान करके चले जाएगा, तो उसको समझ में आ जाएगा कि मेरी दाल यहां गल नहीं सकती, तो क्यों मैं अपना समय व्यर्थ करूं, मैं किसी और को जाके परेशान करता हूं।
यही चीज आज के दिन सबसे ज्यादा जरूरी है कि इस बात को समझिए कि हर जगह रिएक्शन देना जरूरी नहीं है। यंगस्टर्स हैं, स्टूडेंट्स हैं, आसपास में कोई आकर के बिना बात के मजाक ज्यादा करता है, बात करता है क्लासरूम में बैठ के, एग्जाम चल रहा है आपको परेशान करता है, ऐसे समय में उसकी सुनेंगे या फिर वो जो कह रहा है वो अगर आप करेंगे तो लॉस आपको उठाना पड़ेगा, उसको कुछ नहीं होगा। यहां पर कन्याएं जो हैं, ये महिलाएं जो हैं, खास तौर पे इस समय में तीन चीजों से ध्यान रखिएगा। सबसे पहले किचन में किसी भी सामान के साथ में काम कर रहे हैं, खास तौर पे गर्म सामान है तो उससे आपको आज के दिन सावधानी पूर्वक काम करना है। अगर स्किन रिलेटेड कोई प्रॉब्लम थी तो वो इस समय में वापस उभर करके आ सकती है, और अगर मासिक धर्म का समय है तो इस समय में और ज्यादा दर्द या ये कहें कि जिसे हम कहते हैं क्रैम्प्स बहुत आते हैं, तो वो इस समय में आपको परेशान कर सकते हैं, जो कहीं ना कहीं बेड रेस्ट की तरफ आपको आगे धकेल देंगे। यहां पे ये भी कहेंगे कि जो रिलेशनशिप में है, यंगस्टर्स जो रिलेशनशिप में है, शादीशुदा नहीं है, वो आज के दिन कोई बात कर रहे हैं, अपनी कोई रिक्वेस्ट सामने रखना चाहते हैं तो थोड़ा सोच समझ के रखिएगा, सीमाओं का ध्यान रखिएगा। तो वहीं ये भी ध्यान दीजिएगा कि कहां पर बात कर रहा हूं और कैसे बात कर रहा हूं। कहीं ऐसा तो नहीं कि आसपास में कोई जान पहचान का हो, कहीं ऐसा तो नहीं कि जो आप मैसेज भेज रहे हैं वो किसी और के भी देखने में आ रहा हो। इस बात का ध्यान रखते हुए आगे बढ़िएगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पर्पल कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। आपके लिए थर्ड हाउस में चंद्रमा है, अष्टक वर्ग में थर्टी टू डॉट्स हैं, पर विपत तारा का साथ है, जो ओवरऑल आज के दिन को 85% आपके लिए पॉजिटिव बनाता है, जिसके कारण एक का दस मिलने वाली सिचुएशन की मेहनत जितनी कर रहा हूं उससे बहुत ज्यादा मुझे प्राप्ति फल की हो जाए। मेहनत कम करता हूं पर प्रॉफिट ज्यादा हो, ये इस समय में देखने को मिल सकता है। खास तौर पे जो इंसान बड़ी मार्जिन्स के साथ में काम करते हैं उनके लिए आज का दिन सोना ही सोना, चांदी ही चांदी है। कमाई की बात करें, अपने एक्सपेंशन की बात करें, बिजनेस ग्रोथ की बात करें, इन्वेस्टमेंट्स के बढ़ने की बात कहें, ये सभी चीजें देखने को मिलेगी। खास तौर पे जो पॉलिटिकल करियर से ज्वाइंट हैं लोग, उनके लिए इस समय में नेम फेम की प्राप्ति की बात हो सकती है, अच्छी पोजीशन की प्राप्ति की बात हो सकती है, इन्फ्लुएंशियल लोगों के साथ की बात हो सकती है। हेल्थ वाइज कोई परेशानी नहीं है, ना ही कहीं पे भी आपको कोई यहां कंपटीशन महसूस होगा, पर इस समय में अपनी जुबान पर थोड़ा आपको धैर्य रखने की बात रहेगी। क्या कहता हूं सोच करके कहना ज्यादा बेहतर सिद्ध होगा। हो सकता है कि फ्लो में आकर के आपके मुंह से कुछ गलत निकल जाए, या फिर कोई ऐसी बात कि सामने वाला बार-बार पूछे और क्या और क्या, और आप सिर्फ कॉन्वर्सेशन बढ़ाने के चक्कर में कोई ऐसी बात कर बैठे जो आपको नहीं करनी थी, इससे नुकसान मिल सकता है।
शुभ रंग रहेगा आपके लिए रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर एट। अब बात करते हैं धनु राशि की। आपके लिए सेकंड हाउस में चंद्रमा है, प्रत्यारी तारा का साथ और अष्टक वर्ग में थर्टी टू डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन यहाँ पे सेवेंटी परसेंट आपके लिए सपोर्टिव है और मैं यहाँ पे यही कहूंगा कि जो नए काम की शुरुआत आपने की है, कल कोई नया इन्वेस्टमेंट किया है, उसमें कंफ्यूजन जो सिद्ध हो रहा है, कंफ्यूज मत होइएगा। दूसरों की बातें सुनकर के काम मत कीजिएगा। एक बार जो आपने प्लानिंग कर ली है, जो आपने सोच लिया है, उसके साथ में बढ़ना ज्यादा बेहतर रहेगा। वीकेंड पे लोगों से आपने सलाह मशवरा किया था, जो एक्सपर्ट थे उनकी आपने बातें मानी है, तो उनकी बातें जो मानी है उसको मानते हुए आगे बढ़ना ज्यादा बेहतर रहेगा। ये इंस्टेंट कोई सक्सेस नहीं मिलती। अक्सर लोग कहते हैं कि रातों रात करोड़पति बन गया, रातों रात नहीं, उससे हजारों रात तक उसको संघर्ष करना पड़ा था, नुकसान झेलना पड़ा था, लोगों के शब्द सुनने पड़े थे, तब जाकर के एक रात को वो करोड़पति बना था। इस बात का ध्यान रखिएगा। ऐसे समय में एक और चीज कह दूं कि परिवार की कहीं ना कहीं उम्मीदें जो हैं वो बहुत ज्यादा बढ़ रही हैं। उस चीज को लेकर के घबराने से ज्यादा बेहतर है कि उनको समझाइए, बैठ करके चीजों को बताइए, बात कीजिए, जिससे क्लैरिटी हो घर में। यंगस्टर्स इस समय में नुकसान उठा सकते हैं, फिर वो चाहे एजुकेशन के कारण हो कि अपने नोट्स किसी दोस्त को दे दिए कॉपी करने के लिए और उनका हो गया और आपका कुछ भी ना हो पाए। कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो वहां पर भी आज के दिन कहीं ना कहीं कोई ऐसी अचानक से न्यूज मिलने से आप उस एग्जाम को देने से छूट सकते हैं, या फिर ऐसी कोई काम हो जाए जिस कारण जो मेहनत कर रहे थे वो आपको आगे शिफ्ट करनी पड़े। यहां पर ब्लू रंग का इस्तेमाल आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। शुभ अंक रहेगा नंबर सिक्स। अब बात करते हैं मकर राशि की। आपके लिए राशि भाव में ही चंद्रमा है, साधक तारा का साथ और अष्टक वर्ग में इक्कीस डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन ये आपके लिए हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव बनती है, जिसके कारण इन्वेस्टमेंट से फायदा मिलता है। ऐसे समय में घर की वृद्धि के लिए, या ये कहें कि घर की सुख संपन्नता जो होती है उसकी वृद्धि के लिए अगर कोई इन्वेस्टमेंट आप कर रहे हैं, रेनोवेशन की तरफ, इंटीरियर डेकोरेशन की तरफ, घर के पीछे दूसरा घर खरीद रहे हैं और लैंड प्रॉपर्टी बिल्डिंग खरीद रहे हैं, इस तरफ आपके इन्वेस्टमेंट्स आपके लिए आज के दिन बहुत ज्यादा अच्छे रहेंगे। अच्छे लोगों का साथ मिलेगा। खास तौर पे ऑपोजिट जेंडर के जो लोग हैं वो आज के दिन ज्यादा आपके लिए बेनिफिशियल सिद्ध हो सकते हैं, प्रॉफिटेबल सिद्ध हो सकते हैं। उनकी राय, उनकी मदद आपके लिए ज्यादा कारगर होगी। ऐसे समय में सोने चांदी की या फिर जेवर की खरीद आज के दिन देखने को मिल सकती है। यहां पर ओवरऑल दिन बहुत पॉजिटिव है, जो इन्वेस्टमेंट और इनकम में वृद्धि के लिए कहेंगे। नौकरी पेशा इंसान भी जो है वो अपनी पाई पाई जोड़ करके जो साइड में रखा है उससे आज के दिन इन्वेस्टमेंट की तरफ आगे बढ़ता हुआ नजर आ सकता है। सांसारिक सुख सुविधाओं की प्राप्ति हो सकती है, तो समाज में भी अपना नाम बनाने में सफल सिद्ध हो सकता है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पर्पल कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। अब बात करते हैं कुंभ राशि की।
आपके लिए ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा है, साधक तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 29 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन ये आपके लिए बन जाती है 70% सपोर्ट की, पर इस समय में 70% सपोर्ट पर हावी ट्वेल्थ हाउस का चंद्रमा ज्यादा रहेगा। नींद पूरी ना होना, डर लगा रहना, बार बार ऐसा महसूस होना कि किसी ने मेरे ऊपर कुछ कर दिया है या फिर मुझे नजर लग गई है। यह अक्सर इस कारण भी है कि Instagram पर, यूट्यूब पर, हर जगह पर कई ऐसे लोग कुछ ऐसी बातें करना शुरू कर दिए हैं जिसका ना सिर है ना कोई पैर है। मतलब आप समझ रहे होंगे कि जो मन में आया वो कह दिया और आपके सामने आया, लाखों लोगों ने जब देख लिया उसे चीज को, क्योंकि एकदम नहीं थी, तो उस कारण उस चीज पर विश्वास कर बैठे हैं। और यही कारण है कि बिना बात की टेंशन अपने अंदर आप मोल ले लेंगे। ऐसे समय में घर की महिलाओं पर आप ज्यादा खर्च करते नजर आ सकते हैं। हेल्थ में भी गिरावट देखने को मिल सकती है। मेंटल टेंशन जिसे कहते हैं, टॉर्चर जिसे कहते हैं, स्ट्रेस जिसे कहते हैं, ओवर थिंकिंग कहते हैं, वो आज के दिन आप पर हावी ज्यादा रहने वाली है। इसके कारण जो काम सामने था जिसे किया जा सकता था उससे आप अपना मन मोड़ लेंगे, क्योंकि कॉन्फिडेंस नहीं है, करना है मन नहीं है, या फिर मन लग नहीं रहा है, डर ज्यादा लग रहा है। इन कारणों से बिना बात के फिजूल की सोच जो है वो हावी रह करके आज के दिन आपको नुकसान दे सकती है। अब बात आती है उस सपोर्ट की। सपोर्ट के कारण ये कहूंगा कि सही लोगों को अपने साथ में रखिएगा, सही इंसान की यहां पर मदद लीजिएगा। हो सकता है तो अपने बॉडी पे एक चांदी की चेन जरूर पहनिएगा। चांदी की चेन नहीं है, बेजोड़ अंगूठी है, जरूर पहनिएगा। वो भी नहीं है तो एक सीधा सा काम कीजिएगा कि सुबह सुबह घर में शिवलिंग हो तो उस पे दूध में शहद मिला करके और थोड़ा सा जल मिला करके अभिषेक कर दीजिएगा। उसके बाद में आप अपने काम के लिए निकलिए। जो सपोर्टिंग फैक्टर कह रहा हूं वो जरूर देखने को मिलेगा, मन शांत रहेगा, जो काम में आपका लगेगा। ऐसे में येलो कलर का इस्तेमाल करना आपके लिए शुभ साबित होगा। शुभ अंक होगा नंबर 8। अब बात करते हैं मीन राशि की। आपके लिए 11th house में चंद्रमा है, प्रत्यारी तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 25 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन 80% यहां पर आपके लिए पॉजिटिव बनती है, जिसके कारण कंपटीशन से आगे बढ़ने की बात हो सकती है, अपने इनकम की बढ़ने की बात हो सकती है, लग्जरी आइटम के प्राप्ति की बात हो सकती है। रुका हुआ पैसा था, लोग दे नहीं रहे थे, टेंशन ज्यादा हो रही थी, खुद जाकर के मांग करके देखिए। अभी तक स्टाफ को भेजते थे, फोन पे बात होती थी क्योंकि शहर दूर है, ये चीज थी, तो उस शहर में जो जो आपके कॉन्टैक्ट्स हैं जिनसे आपको पैसे लेने हैं, एक शेड्यूल बना करके आज के दिन निकलिए। आप जो पैसे मांगते हैं वो आज के दिन आपको जरूर मिलेंगे। ऐसे समय में घर परिवार के अंदर विवाह संबंध तय होना, मांगलिक काम की रूपरेखा बनना, ये जरूर देखा जाता है। और खास तौर पे जिन लोगों से आप प्यार करते हैं मासी जी हो गई या फिर मामी जी हो गई, ताई जी हो गई, उनके घर पे आने से घर की खुशहाली और बढ़ सकती है। घर के अंदर पॉजिटिविटी ज्यादा आपको महसूस होगी शाम के समय में, ये चीज जरूर देखने को मिल सकती है। और वहीं ऐसे मूड के कारण, ऐसी सोच के कारण, पॉजिटिविटी एनर्जी के कारण अपने आप में स्वास्थ्य में भी आप सुधार देखेंगे। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर टू। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। क्या आप विशेष काम से बाहर जा रहे हैं? तो ऐसे में कार्य सिद्धि की अद्भुत चाबी जो है वो दूर्वा है। दूर्वा आन मतलब द्रोब, दूब, एक विशेष प्रकार की घास है। आयुर्वेद, तंत्र और अध्यात्म में इसकी बड़ी महिमा बताई गई है। देव पूजा में भी इसका प्रयोग होता है और गणेश जी को यह बहुत प्रिय है। साधक किसी शुभ मुहूर्त से गणेश जी पूजा प्रारंभ करे और हर रोज चंदन, पुष्प इनके साथ में प्रतिमा पर 108 दूर्वा दल यानी कि दूब के टुकड़े अर्पित करे। धूप दीप के बाद गुड़ और गिरी का नैवेद्य चढ़ाना, ऐसा इस प्रकार प्रतिदिन दुर्वार्पण करने से गणेश जी की कृपा प्राप्त हो जाती है। और ऐसा साधक जब कभी धन उपार्जन के कार्य से कहीं बाहर जाता है, उसे चाहिए कि गणेश जी की मूर्ति पर जो उन्होंने दूर्वा दलों को अर्पित किया है उसमें से 5 या तो फिर 7 ये दूर्वा दल प्रसाद स्वरूप लेकर के जेब में रख ले। और ये दूर्वा तंत्र कार्य सिद्धि की अद्भुत कुंजी है। हिंदू धर्म में गणपति जी को विघ्नहर्ता के रूप से संबोधित किया जाता है। किसी भी काम के प्रारंभ से पहले गणपति जी की पूजा का विधान बताया जाता है और किसी भी काम के लिए घर से बाहर जाते समय अपने घर के पूजा स्थान में गणपति जी पर अर्पित किया हुआ पुष्प अपने पास रख लेना सबसे बेहतरीन सिद्ध होता है। जिस काम के लिए आप जा रहे हैं उस काम में सफलता भी निश्चित तौर पर आपको मिलती है और एक परमिट मिल जाता है। किसी बड़े और महत्वपूर्ण काम के बाहर जाने से पहले या उस दिन सुबह ओम गण गणपतये नमः या फिर श्री गजानन जय गजानन इस मंत्र का जाप करते हुए गणपति जी को 108 बार दूब अर्पित कीजिए और इस प्रकार 108 बार मंत्र का उच्चारण करें। इसके बाद गणपति जी महाराज को गुड़ और नारियल का प्रसाद चढ़ाइए, धूप दीप आरती कीजिए और घर से निकलते समय 5 दूब अपने पास रख लीजिए। काम के लिए जब जा रहे हैं तो उसमें सफलता आपको जरूर मिलेगी। श्री गणेश जी को समर्पण किए जाने वाले सभी 21 पत्र भी आयुर्वेद की दृष्टि से बड़े महत्व बताए जाते हैं। उनमें से एक एक औषधि आरोग्यवर्धक, रोग निवारक सिद्ध हुई है। विशेषकर दूर्वा पुष्टिदायक, सद्योव्रणहर, स्वर्णकारक, सर्वदोषहर कहलाती है, जो विशेष रूप से गणपति जी की पूजा में प्रयुक्त होती है। अभी समाचार पत्रों में आया है कि दूर्वा में प्रोटीन बहुत है।
एक हेक्टर में उपजने वाले धान के अतिरिक्त घास में कम से कम 5 गुना प्रोटीन और ज्यादा है। ये अगर अपने ग्रंथ को आप देखें, हमारे विद्वानों ने जो बहुत सालों पहले, हजारों साल पहले जो चीजें लिख करके छोड़ दी थी ताकि हम उसे पढ़ सकें, अपनी जिंदगी में उतार सकें, वो आज के समय में मॉडर्न डॉक्टर्स रिसर्च कर रहे हैं और हमें वापस से बता रहे हैं। आयुर्वेद में हर चीज का वर्णन है, पर हम आयुर्वेद को नहीं बल्कि मॉडर्न मेडिसिन को मानते हैं। और अक्सर अगर आप देखेंगे मॉडर्न मेडिसिन में, ये नहीं कहता हूं कि मॉडर्न डॉक्टर्स हो गए, साइंस हो गई, मॉडर्न मेडिसिन हो गई, ये खराब है, अच्छी है, इंस्टेंट रिलीफ जरूर देती है, पर ये इंस्टेंट रिलीफ देती है। इस बात का हमेशा ध्यान रखिएगा। आयुर्वेद जड़ से उस बीमारी को खत्म करने के लिए काम करती है, उसके लिए समय लेती है, पर हम समय देना नहीं चाहते। हम चाहते हैं कि हमें दर्द हो रहा है अभी ठीक हो जाए तो हम गोली ले लेते हैं। ये गोली टॉफियों के जैसे खा रहे हैं और सोच रहे हैं कि हम फिट क्यों नहीं हैं। यही बातें हैं, जितनी जल्दी समझें उतना ज्यादा बेहतर है। हमेशा की तरह प्रार्थना यही रहेगी कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे, सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।